सो, अभी तक तुम्हें तुम्हारा जो simulated rank है वो पता चल चुका होगा। तुमने अपने कैटेगरी के रैंक को और जो जनरल रैंक है दोनों को अच्छे से देख लिया होगा। एंड अब तुम्हारे दिमाग में एक ही सवाल आएगा कि क्या भैया मुझे यहाँ पर अपनी प्रेफरेंसेस को Reorder करना चाहिए। तो आज की वीडियो में इसके बारे में ही बात करने वाले हैं और वीडियो को पूरा देखना, इसके बिल्कुल भी मत करना वरना इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस आउट कर दोगे। तो यार simulated rank को समझने के लिए सबसे पहले मैं एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल ले रहा हूं जिससे तुमको समझ में आएगा कि तुम क्या गलती करने वाले हो। देखो होता क्या है कि सबसे पहली बात, तुमने टोटल सीट्स देखोगे किसी भी कोर्स की, तो टोटल सीट्स मैं एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल ले रहा हूं, यानी कि सिर्फ मान रहे हैं कि किसी कोर्स की 10 सीट्स हैं। फॉर एग्जाम्पल bcom प्रोग्राम की 10 सीट्स यहाँ पर हैं और आपका जो रैंक है bcom प्रोग्राम के लिए फॉर एग्जाम्पल आ जाता है 11। अब यहाँ पर आप क्या सोचोगे या कोई भी बच्चा क्या सोचेगा कि यार यहाँ पर सीट्स तो 10 हैं और मेरा रैंक 11 आया है, यानी कि पहले के जो मुझसे पहले जो 10 बच्चे हैं उनको जो है ये bcom प्रोग्राम का कोर्स मिल जाएगा, यानी कि मैं यहाँ पर रह जाऊँगा। पर यहाँ पर कोई भी आकर के आप अपनी समझदारी से सोचो, यहाँ पर आपसे पहले जो 10 लोग हैं क्या ज़रूरी है कि वो bcom प्रोग्राम ही लें? हो सकता है कि वो कुछ में bcom honours के लिए चले जाएं, हो सकता है कोई बीए प्रोग्राम के लिए चले जाएं, हो सकता है कोई ले ही ना एडमिशन। तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आपके ऊपर के जितने भी रैंक के बच्चे हैं वो एग्जैक्ट वही कोर्स जो है ऑप्ट करने वाले हैं, वो किसी और कोर्स के लिए भी जा सकते हैं। तो सबसे पहले हमको ये समझना है कि जो रैंक हमारी आई है वो उतना इंपॉर्टेंट रोल ही प्ले नहीं करती है जिसके थ्रू हमको अपने प्रेफरेंसेस को Reorder करना चाहिए। तो अब सवाल आ जाता है कि Delhi university ने फिर simulated list निकाली ही क्यों है। तो देखो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट चलता है, that is कि अगर एक बच्चा अपनी प्रेफरेंस में गलती करता है तो 10 को फ़ायदा होता है, और अगर 10 लोग गलती करते हैं तो उस एक बच्चे को भी फ़ायदा हो सकता है। यानी कि अगर तुम एकदम से अपनी रैंक को देखते हो कि मेरा रैंक 30,000 आता है, 40,000 आता है, और तुम अपनी प्रेफरेंसेस को पूरा उल्टा सीधा कर देते हो जैसा तुमने बनाया था, तो इसका फ़ायदा बाकी के बच्चों को मिल जाएगा। और तुम ऐसा ऑफकोर्स ये बात नहीं चाहोगे, इसलिए एकदम से बिल्कुल आकर के एकदम से प्रेशराइज होकर के कि मेरी रैंक तो बहुत कम है और बिल्कुल पीछे गई है, अपने प्रेफरेंसेस को चेंज नहीं करना है। साथ ही साथ आपको सिर्फ एक दिन का टाइम मिला है अपने प्रेफरेंसेस को Reorder करने का, तो आपको बिल्कुल भी इस रैंक के बेसिस पर तो उसको Reorder नहीं करना। तो अब एक सवाल आ जाता है कि भैया मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी जो preference list है वो परफेक्ट है, उसमें कोई भी रीऑर्डरिंग की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो अपना बेसिक एक कॉन्सेप्ट था that is कि सबसे पहले टॉप नॉर्थ कैंपस के कॉलेज, देन टॉप साउथ के, देन टॉप ऑफ के, और उसके बाद ही आप जो है इवनिंग कॉलेजेस में जाएंगे। ये तो आपको पूरा का पूरा फॉलो करना है। अगर मैं आपके कोर्सेज की बात करूँ कि किस कोर्स को ऊपर रखना है नीचे रखना है, तो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि जो 700 से 800 का जिसका भी स्कोर आया है उसको जो फर्स्ट टेन प्रेफरेंसेज है, फर्स्ट टेन जो प्रेफरेंसेज हैं उसमें उसको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। यानी कि आपकी पहली दस प्रेफरेंसेज बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। अगर आप हिंदू को नीचे करके हंसराज को भी ऊपर करते हो ना तो वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। इसलिए आपको पहली दस प्रेफरेंसेज बहुत अच्छे से फिल करना है। और मैं यहाँ पर बोलूँगा कि यहाँ पर आपको अपना प्राइमरी कोर्स ही फिल करना चाहिए। प्राइमरी कोर्स का मतलब है कि अगर आपको bcom hons चाहिए है तो आपको भाई वन टू टेन तक bcom hons के कॉलेजेस ही फिल करना चाहिए। हाँ, अब अगर आपको ऐसा है कि bcom प्रोग्राम चाहिए तो आप सिक्स्थ या सेवेंथ नंबर पे जो है केएमसी का bcom प्रोग्राम और रामजस का bcom प्रोग्राम और वेंकी का डालना हो तो उसका भी डाल सकते हो, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। पर अगर आप ऐसे बंदे हो जिसको कोर्स ही चाहिए है, bcom hons चाहिए, वन टू टेन तक वही रखो, उसके बाद bcom प्रोग्राम पे जाना अगर ऐसा है तो ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ जो 600 से 700 वाले स्कोर के बच्चे हैं उनका वन टू थर्टी तक, यानी कि वन टू टेन तक तो अपना इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन 11 से 30 तक का जो उनका प्रेफरेंस है वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि यहाँ पर कास्ट भी आ जाती है, तो याद रखना। तो अगर आप जनरल कैटेगरी वाले हो, आपका 600 का स्कोर आया तो आपकी प्रेफरेंसेस जो थर्टी नंबर पर है वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो आपको बहुत अच्छे से वन टू थर्टी तक की तो प्रेफरेंसेस बहुत अच्छे से फिल करना है, एक एक चीज़ को अच्छे से चेक करना है। अभी लास्ट में एक और चीज़ बताऊंगा कि कैसे आप अपनी प्रेफरेंसेस को सही ढंग से फिल कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा थर्टी टू फिफ्टी यानी कि वन टू फिफ्टी तक की प्रेफरेंसेस, जिनके 500 से 600 के स्कोर आए हैं भाई, बहुत अच्छे से फिल करना। टॉप 50 प्रेफरेंसेस बिल्कुल बेस्ट होना चाहिए, पता होना चाहिए कहाँ पर bcom hons है, कहाँ पर bcom प्रोग्राम है, कहाँ पर आपके बीए आपके ऑनर्स के कोर्सेज भी आपको डालना पड़ेगा। बीए ऑनर्स तो नहीं, पर बीए प्रोग्राम के कोर्सेज आपको ज़रूर डालना पड़ेगा। और सारे कॉम्बिनेशन डाल दो जितने तुम्हारे बैकग्राउंड से रिलेट करते हैं, चाहे इकोनॉमिक्स प्लस इंग्लिश हो, चाहे इकोनॉमिक्स प्लस आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन हो, चाहे आपका इकोनॉमिक्स प्लस कॉमर्स हो, सारे आपको यहाँ पर डालने पड़ेंगे। इसके अलावा आपका फिर आ जाता है 50 प्लस, यानी कि अब अगर आपका स्कोर बिल्कुल ही 50, ये 50 लिखा हुआ है, मैं इसको थोड़ा करेक्ट कर देता हूँ। अगर आपका 500 से कम का स्कोर है तो यहाँ पर आपको जितनी भी प्रेफरेंसेस हैं सभी बहुत अच्छे से फिल करना पड़ेगा, क्योंकि आपको मिलेंगे तो थोड़े से ऑफ कैंपस या इवनिंग के कॉलेजेस। और प्लस अगर आपकी कैटेगरी है, यानी कि कैटेगरी है तो चलो थोड़ा फ़ायदा मिल जाएगा, लेकिन अगर जर्नल वाले हो, कैटेगरी भी नहीं है, तो फिर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसलिए यहाँ पर 50 प्लस जितनी भी प्रेफरेंसेस है बहुत अच्छे से फिल आपको करना पड़ेगा। अब मैं आपको एक ऐसा पर्सनल फॉर्मूला बताता हूँ जिससे आपकी preference list कभी गलत नहीं हो सकती। तो सबसे पहले फॉर एग्जाम्पल आपने फर्स्ट पे रखा एसआरसीसी को, सेकंड पर आपने रखा हिंदू को, थर्ड पे आपने रखा हंसराज को, ठीक है। मैं एक सेकेंड पेन चेंज कर लेता हूँ, हो गए, ठीक है। आपने हंसराज को रख दिया, फोर्थ नंबर पे आपने रख दिया केएमसी को। अब फिफ्थ नंबर पर बहुत सारे लोग को परेशानी होगी, तो आप अपने आप से सिर्फ एक सवाल पूछो कि अगर मुझे केएमसी का bcom hons नहीं मिलता है तो मैं कहाँ जाना सूटेबल होगा मेरे लिए, मेरे को कहाँ जाना है। तो अगर मुझे ये नहीं मिलता तो अगर मेरे से आप पूछोगे तो मैं तो कहूँगा भाई मुझे केएमसी का bcom प्रोग्राम दे दो, तो मैं यहाँ पर फिफ्थ नंबर पर bcom प्रोग्राम कर दूंगा। अगर कोई गर्ल्स है, उनको लगता है कि नहीं यार मुझे गर्ल्स कॉलेज चलेगा, तो यहीं पर अगर मैं बोलूँगा सेकंड पर तो आप एलएसआर डाल दो, एल एस आर एक बहुत अच्छा कॉलेज है जो कि गर्ल्स के लिए है, बस वो सब छोड़ दो कि गर्ल्स बस रहती हैं, प्लेसमेंट एल एस आर का सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके हिसाब से तो आपको अपने आप से हर प्रेफरेंस, जैसे आप इसको डालते हो आप अपने आप से पूछो कि इसके बाद अगर मुझे ये नहीं मिलता तो इसके बाद मुझे कौन सा कॉलेज चाहिए। तो ऐसे करते करते आपको अपने आप से सवाल पूछना पड़ेगा और पूरे वन से लेकर के फिफ्टी तक के जो प्रेफरेंसेज हैं आपके बनने ही बनने चाहिए। फिफ्टी प्लस भी कर सकते हो पर वन टू फिफ्टी तो सबके होने ही चाहिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज के लिए एलिजिबल हो जाओ। सो आई होप यार आपको बहुत सारे पॉइंट जो हैं वो क्लियर हुए होंगे कि कैसे अपनी जो preference list है उसको Reorder करना है या फिर नहीं करना है। इसके साथ साथ अगर आपको और डाउट्स आते हैं तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इसके साथ ही साथ आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप जो है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि सबकी हेल्प होती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।